कक्षा ग्यारा के भुगोल के सभी विद्यारती लोजी आ गया है आपका भुगोल का पेपर निम्न लिकित में से कुन सा विसे कालिक संसिलेशन करता है इतिहाद बर्खान का निर्मान की स्कारग द्वारा होता है पवन वायू मंडलन मापने का यंत्र है बेरो मिटर चेव व विद्यान तथा जलवायू विद्यान का अध्यन भुगोल कहलात के अंतरगत किया जाता है प्रसांत महासागर के किनारे पर चली इसके बाद में यहां से देखे आकास का रंग नीला प्रतिर्या की कारण दिखाई देता है भूतल का वहाँ बिंदु जो भूकंप के की तप होता है अभी केंद्र केलाता है बहुत सी संबंदित वुगाकरतिया मिलकर भूद्रश्य बनाती है सबसे अधिक गर्त प्रसांत महासागर में मिलते हैं ठीके संवन धारा सिद्धान तका आर्थर अहमसा जाएगा प्रतिवी पर महासागरों की उत्पत्ती चार सो कर सुनामी के आने का प्रमुक कारण बताएगा निच्छेपना परदन का क्या परिनाम होता है हंडी जलधाराय महादीपो में पूर्वी टट पर बैती है मानों के आने से जेव विजता में इतनी तेजी से कमी आने लगी थी वन्य जीव वन्य संदक्षन नीती उनिस वन्ठय में का संसोधन किया गया भूगोल विसे का महतु आपको बताना है भूगोल विज्ञान की जिग्यासा को त्रश्टी करता है वरन की निर्पेक्षाद्रता क्या होती है ठीक है इसके बाद में आपका यहां से दिखिए पर जाती विविज्टा से क्या अतात पर रहे है जे विविज्टा को संदक्षन के आवेसक तक क्यों है बंगाल की घाड़ी में इस्तिदीप समू के नाम आपको बताइएगा यहां से दिखिए कुस्टे नमर 11 पस्षी में कोई डेल्टा नहीं है डेल्टा किसे केते हैं वर्तमान में आपदाओ को सुभेग्यता जो बढ़ गई है आपमान की विद्करम को समझाईए महा सागर की लवनिता को प्रवाइद करने वाले तीन कारक बताना है जोहर भाटा की विविन प्रकारों का वर्णन आपको करना ह ठीक है इल अटलांटिक सागर की धारों का वर्णन करना है देखिए आप तो बढ़िया से कंप्लीट करिए आप तो अच्छे से तैयारी करना है आपको जो प्रस्णों में बता रहा हूं यही परिच्छाल में आपको देखने को मिलेंगे मर्दा निर्मान की प्रक्रियात अधाकारों का विस्तार में समझाएए भूम जलक निर्मित भारत में होने वाले